हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। DPS शिक्षक भर्ती 2024 बिल्कुल नया विज्ञापन जारी किया गया है, जहां एनटीटी टीचर्स की vacancy आई है, प्राइमरी टीचर्स की vacancy आई है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी की vacancy, post graduate teacher PGT की vacancy निकाली गई है। फिक्स सैलरी जो है यहाँ पर आप लोगों को मिलने वाली है। एनटीटी एंड पीआरटी टीचर्स को 59,260 रुपीज़ यहाँ पर पर मंथ मिलेंगे। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स को 74,550 rupees per month, post graduate teachers को 79,000 से अधिक जो है सैलरी यहाँ पर दी जा रही है। जिनके पास अनुभव है वो तो अप्लाई कर ही सकते हैं, साथ में फ्रेशर जो है वह भी अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने कहीं पर भी आज तक नहीं पढ़ाया है। 40 साल जो है यहाँ पर अधिकतम उम्र रखी गई है। डिटेल और शॉर्ट नोटिस दोनों ही मेन वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले स्कूल की मेन वेबसाइट पर हम चलेंगे। जैसे ही मेन वेबसाइट पर आते हैं स्कूल की, DPS Bokaro steel city काफ़ी अच्छा आप लोगों को देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इस स्कूल में एजुकेशन के साथ में जितनी भी को करिकुलम एक्टिविटी होती हैं वह भी कराई जाती हैं। म्यूज़िक है, डांस है और इसके अलावा जितने भी गेम्स हैं, और टीचिंग स्टाफ जो है वह भी काफ़ी बड़ा है इस स्कूल का। ठीक है, तो यहाँ पर टीचर्स की जो है काफ़ी बड़ी संख्या में vacancy निकाली गई है। ऑल सब्जेक्ट की vacancy आप लोगों को यहाँ देखने को मिलने वाली है। तो vacancy के लिए सबसे पहले आप लोगों को नीचे आना है। क्विक लिंक्स में सबसे लास्ट में लिखा है करियर। करियर पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने सबसे पहले ये नोटिस जारी जो आपको दिखाई देगा। तो ये जो है शॉर्ट नोटिस है, लेकिन हम जो है डिटेल में जो नोटिस जारी हुआ है वह देखेंगे। दिल्ली पब्लिक स्कूल बोकारो, ये जो है शॉर्ट नोटिस है और इसकी बजाय हम डिटेल जो एडवर्टीजमेंट जारी हुआ है, click here for detail advertisement, इसे देखेंगे। ठीक है, तो ये जो है complete नोटिफिकेशन है और बाकी जो है आप लोगों को मैंने सैलरी बता ही दी है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स को कितनी सैलरी पर मंथ दी जा रही है। सब्जेक्ट और क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। Chemistry, physics, political science, sociology, Hindustani vocal music and fine art, painting and graphic, ये सब्जेक्ट हैं पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के। 5 साल का जो है टीचिंग एक्सपीरियंस जो है यहाँ पर चाहिए। फ्रेशर कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, किन सब्जेक्ट के लिए, वो मैं आप लोगों को अभी बताऊंगी। यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए 5 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। क्वालिफिकेशन में कहा गया है पोस्ट ग्रेजुएट आपका सब्जेक्ट में हो और फर्स्ट या फिर हायर सेकंड डिवीजन आपकी होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुएट में, साथ में बीएड कंपलसरी है। ठीक है, नेक्स्ट जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए सैलरी 74,000 से अधिक है। इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, chemistry, geography, Sanskrit, biology, history, physics. Hindi की जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में vacancy नहीं आई है। 3 साल का टीचिंग का जो है अनुभव मांगा गया है, सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी को आपने पहले पढ़ाया हो। तो यहाँ ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में 3 साल का अनुभव है, पोस्ट ग्रेजुएट में टीचर्स में 5 साल का अनुभव मांगा गया है। क्वालिफिकेशन ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए भी जो है आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए इन सब्जेक्ट में, फर्स्ट डिवीजन या सेकंड डिवीजन से आप पास होने चाहिए। बीएड के जो है आपका कंपलसरी है। बाकी सीटेट अगर नहीं है तो भी आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। जिनका सीटेट क्वालिफाई है तो उनको यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगी, प्राथमिकता दी जाएगी। प्राइमरी टीचर्स में जो है सब्जेक्ट आप देखें, English, mathematics, science, social science, Hindi यहाँ पर है पीआरटी में, संस्कृत है, कंप्यूटर साइंस है, tabla and art and craft है। पीआरटी टीचर्स को 2 साल का टीचिंग अनुभव होना चाहिए। यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखें तो पीआरटी में भी जो है काफ़ी जो है हाई क्वालिफिकेशन, यानी पोस्ट ग्रेजुएट या ग्रेजुएट होना ही होगा फर्स्ट या सेकंड डिवीजन से, ठीक है, और साथ में बीएड भी जो है होना चाहिए। तो ये चीज़ जो है आप ध्यान में रखिएगा। सैलरी काफ़ी अच्छी है प्राइमरी टीचर्स की, आप देख रहे हैं केंद्रीय विद्यालय में भी जो है इतनी सैलरी नहीं मिलती है। 59,260 पर मंथ जो है पीआरटी टीचर्स के लिए है, तो अनुभव तो 2 साल का चाहिए ही। Montessori and nursery train teachers की vacancy है, एनटीटी टीचर्स की vacancy है, तो यहाँ भी जो है सैलरी 59,000 से अधिक है। ग्रेजुएट होना होगा और साथ में आपके पास जो है डिप्लोमा या आपका जो है सर्टिफिकेट एनटीटी में होना चाहिए, जो कि 2 साल से कम का नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने बीएड नर्सरी में किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरियन के लिए जो है सैलरी जो है यहाँ पर मेंशन नहीं की गई है। मास्टर इन लाइब्रेरी साइंस और 3 साल का जो है यहाँ पर अनुभव। उसके बाद IT executive, graduate या post graduate in computer science या IT में होना चाहिए, यानी कंप्यूटर की जो है वो पूरी नॉलेज यहाँ पर मांगी गई है IT executive के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर देखें, fresher may apply for trainee teacher for subject. यहाँ पर जो सब्जेक्ट दिए गए हैं तो ट्रेनी टीचर्स के तौर पर जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, जो फ्रेशर है जिन्होंने आज तक कभी भी नहीं पढ़ाया है किसी भी स्कूल में। तो मुझे लगता है कि अनुभव जो है आप यहाँ लें, जरूर लें। English, Sanskrit, mathematics, physics, chemistry, computer science, Hindi, art and craft. Age यहाँ कहा है फॉर ऑल पोस्ट, सभी पोस्ट के लिए 40 साल अधिकतम यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है, इससे अधिक नहीं। नेक्स्ट देखिए, ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। Online application form is available on the school website. तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कहाँ पर आप लोग जो है ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। Send the print out hard copy of the prescribed application format duly filled in along with a recent colored passport size photograph with relevant supporting document and demand draft 1000 rupees in favor of Delhi Public School BS City.
Payable at Bokaro Steel City to the school office latest by 6 January 2024। Name and the post applied for, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, क्या नाम है, ये जरूर मेंशन करना है आप लोगों को एनवलप के ऊपर। तो चलिए अब मैं आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म दिखा देती हूँ कहाँ से मिलेगा। तो जैसे ही करियर सेक्शन पर आप आते हैं, ये पेज जो है आपको दिखाई दिया था स्टार्टिंग में, और यहाँ पर जो है डिटेल में एडवर्टीजमेंट आपको मिला है, ये शॉर्ट नोटिस है, और यहाँ पर नीचे आप देखें अप्लाई ऑनलाइन क्लिक here, तो इस पर जो आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर आ जाएगा click here to get the vacancy registration form. तो ये रहा फॉर्म, इसे ही जो है आप लोग भर लेंगे और भरने के बाद जो है प्रिंट आउट निकालना है और अपने डॉक्यूमेंट के साथ में, डिमांड ड्राफ्ट के साथ में भेज देना है। अगर आप इच्छुक हैं तो भेज सकते हैं। बाकी 1000 रुपये काफ़ी ज़्यादा, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं। एक स्टूडेंट जो कि job सर्च कर रहा होता है उसके लिए 1000 रुपीज़ तो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो बाकी जो है इनकी तरफ से जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दी है, जो भी इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि सैलरी भी जो है इनकी तरफ से आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छी सैलरी जो है यहाँ पर एनटीटी टीचर्स की 59,000 से भी अधिक है। तो जो भी अप्लाई करना चाहता है अप्लाई करिएगा। स्कूल का जो एड्रेस रहेगा यहाँ पर ही आप देख सकते हैं, Delhi public school sector 4 Bokaro steel city Bokaro 827004 Jharkhand, यहाँ से ये vacancy है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, किसी भी स्टेट की vacancy आती है तो बिल्कुल आप लोगों को बताई जाएगी। Thank you.